नमस्कार। NIOS के मूक्स कार्यक्रम के अंतर्गत योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम योग शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम यानी Yoga Teachers Training Programme में षटकर्म जो हमारी इस पाठ्यक्रम की छठवीं यूनिट है, इस पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ इस यूनिट को चर्चा करने के लिए मौजूद हैं आचार्य कौशल कुमार जी। योगाचार्य कौशल कुमार जी योग इंडिया फाउंडेशन दिल्ली से हमारे साथ मौजूद हैं। इस कार्यक्रम में हम आपको षटकर्म जो बहुत ही महत्वपूर्ण भाग है हठ योग का, आज हम इसी पर चर्चा करने जा रहे हैं। तो मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं यहाँ पर योगाचार्य कौशल कुमार जी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
योगाचार्य जी, मैं आपसे एक बात ये जानना चाहता हूँ कि जो योग का हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण जो आज के समय में तो इसका एक अपना महत्व है और हम योग की बात करते हैं तो षटकर्म की बात भी कहीं-कहीं देखने को मिलती है। सबसे पहले हम ये बताना चाहेंगे अपने शिक्षार्थियों को कि षटकर्म जो है वो किस के अंतर्गत आता है।
मूलतः षटकर्म ये हठ योग का पार्ट है
जी।
और हठ योग बहुत महत्वपूर्ण भाग है योग का। सातवीं और आठवीं शताब्दी के बाद ये शुरू हुआ था हठ योग, और उसमें गोरखनाथ जी, मत्स्येंद्रनाथ जी इसके प्रमुख थे। उन्होंने जब इसका प्रारंभ किया तो उसमें बहुत स्पष्ट रूप से ये बात लिख दी गई है कि केवलम राजयोगाय हठ विद्योपदेश्यते। राजयोग में दक्षता प्राप्त करने के लिए, कुशलता प्राप्त करने के लिए हम हठ विद्या का उपदेश कर रहे हैं। और उनका अभिप्राय ये था कि हठ विद्या के अभ्यास से आप शारीरिक स्वास्थ्य अच्छी तरह से प्राप्त कर लेंगे और जब शारीरिक स्वास्थ्य आपको प्राप्त होगा तब आप ध्यान आदि की का अभ्यास बहुत बेहतर तरीके से कर पाएंगे। तो उसमें जो हठ योग का उन्होंने प्रारंभ किया, उस हठ योग में षटकर्म को बहुत महत्वपूर्ण, या आप यूँ कहें कि पहला स्थान दिया गया।
जी।
तो इस तरह से षटकर्म जो है वह हठ योग का भाग है और यह बहुत ही महत्वपूर्ण हठ योग में आप ये सोचो कि उसकी आत्मा है ये।
बहुत ही सुंदर तरीके से सर आपने बताया। हठ योग के जो आद्य प्रणेता हैं वो भगवान शिव माने जाते हैं। उन्हीं की परंपरा में श्री मत्स्येंद्रनाथ, स्वामी गोरक्षनाथ, मीननाथ, भर्तृहरि आदि से लेकर स्वात्माराम एवं गोपीचंद पर्यंत नाथों ने इस परंपरा को जीवित रखा है।
जी। जी। जी।
हठ योग से हम शरीर को शुद्ध, स्वस्थ एवं निर्मल बनाकर राजयोग का पात्र बनते हैं, क्योंकि राजयोग में यम नियमों के द्वारा अंतःकरण को पवित्र ध्यान एवं समाधि में प्रवेश करने का ये क्रम है। षटकर्म का अर्थ क्या है और किस तरह से षटकर्म के माध्यम से शारीरिक शुद्धि होती है, इस पर हम बात कर रहे हैं। आ, सर, षटकर्म का वास्तविक अर्थ क्या है?
षटकर्म वास्तव में षट जो है वह संस्कृत में छः को कहते हैं और कर्म, कर्म को हमारे यहाँ ऐसी जो भी क्रियाएं जो आपको योग की तरफ ले जाती हैं उसको हम लोग कर्म कहते हैं। तो ये छह क्रियाएं ऐसी हैं जिनके माध्यम से हम अपने आप को आसन, प्राणायाम या अन्य यौगिक क्रियाओं के लिए तैयार करते हैं, तो इसलिए इसको हम षटकर्म कहते हैं।
हठ प्रदीपिका में कहा गया है, हठम बिना राजयोगम, राजयोग बिना हठ न सिद्ध्यति ततो युग मनस्पते संशयित। यानी कि हठ योग के बिना राजयोग सिद्ध नहीं होता तथा राजयोग के बिना हठ योग अपूर्ण है। इसलिए साधक को हठ योग एवं राजयोग दोनों का सतत अभ्यास करना चाहिए। तो जैसे ये बात कही कि सतत अभ्यास करना चाहिए, हम और भी योग के ग्रंथों में जाते हैं, हम महर्षि पतंजलि या उनके हम योग सूत्र में, उनके योग दर्शन में हम जाते हैं, या हम किसी योग के अन्य ग्रंथ में भी जाते हैं, तो वहाँ षटकर्म की कोई हमें इस तरह की आ, मतलब जिक्र नहीं मिलती।
बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं चर्चा मिलती।
जी, तो ये उल्लेख जो है विशेष रूप से हठ योग में ही मिलता है।
हठ योग में ही। बिल्कुल।
कौन कौन सी ये जो छह क्रियाएं सर हैं, ये कौन कौन सी ऐसी क्रियाएं हैं जो आवश्यक हैं?
सबसे पहला धौती है। धौती का मतलब है सफाई करने का। और दूसरा वस्ती है। वस्ती हमारे जो शरीर में निचला अंग है, जैसे पेट से नीचे के अंग जितने हैं वो सब वस्ती से सफाई होते हैं, और धौती जो है वह पेट के ऊपर के अंगों की सफाई है। तो इस तरह से पहला धौती हुई, दूसरा वस्ती हुई और तीसरा नेति।
जो हमारा नासिका मार्ग है, नासिका और गले का मार्ग है, इनकी सफाई नेति के द्वारा होती है। और नेति के बाद चौथा आता है नौली। नौली यह चूँकि हमारे यहाँ आप देखें कि आयुर्वेद भी कहता है, योग भी कहता है और हमारा हठ योग भी कहता है कि हमारे सारे रोगों का जो मूल कारण है वह पेट है। यदि पेट हमारा अव्यवस्थित है, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम या एक्सक्रीटरी सिस्टम ये अव्यवस्थित है, तो आपको अनेकों रोगों का आपका शरीर घर हो जाएगा। तो नौली इसके लिए बहुत उपयोगी है। यदि हम नौली का नियमित अभ्यास करते हैं तो निश्चित रूप से हमारा पेट का यानी डाइजेस्टिव सिस्टम का सुदृढ़ हो जाता है और सशक्त हो जाता है। तो नौली की बा की बात हुई और नौली के बाद बात आती है कपालभाति की। कपालभाति यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। कपालभाति के अभ्यास से हम अपने कपाल का मतलब जो होता है मस्तिष्क होता है, ऊपरी कपाल का भाग होता है और भाति का मतलब होता है शुद्धि करना। तो हम अपने मस्तिष्क का शुद्धिकरण करते हैं कपाल के भाति के माध्यम से, तो इसलिए कपालभाति भी बहुत उपयोगी है क्योंकि मस्तिष्क का भी बहुत महत्वपूर्ण स्थान होता है। और फिर उसके बाद त्राटक आता है। त्राटक बेसिकली हमें एकाग्रता के लिए बहुत उपयोगी है। तो चूँकि योग का जो महत्वपूर्ण अर्थ है वह सजगता और एकाग्रता ही है। राजयोग मूलतः एकाग्रता का ही की ही बात करता है। तो त्राटक के माध्यम से हम अपनी एकाग्रता विकसित करते हैं। तो इस तरह से शरीर का हम शुद्धि करते हैं, शरीर के अंगों की शुद्धि करते हैं और अपने मन की भी एकाग्र, मन को भी एकाग्रता की ओर ले जाते हैं। तो इस तरह से षटकर्म पूरे में हम शरीर और मन दोनों का ख्याल रखते हैं, इसलिए यह बहुत उपयोगी और बहुत लाभदायक होता है हमारे लिए।
शरीर की शुद्धि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है षटकर्म और जैसा कि अभी कौशल कुमार जी बता रहे हैं कि किस तरह से ये महत्वपूर्ण है। शरीर की साफ़ सफाई शुद्धि करने के लिए जैसे कि हम जानते हैं योग करने से पहले हमें ये सब करना चाहिए और हठ योग में इसको विशेष स्थान और प्रथम स्थान प्राप्त है। हठ योग करने से पहले जब हम बात करते हैं कि किस तरह से योग करें तो हठ योग में पहला स्थान इसी तरह से दिया गया षटकर्म के लिए। तो धौती, बस्ती, नेति, त्राटक, नौली, कपालभाति, ये इस तरह से ये जो षटकर्म हैं ये शरीर की शुद्धि के लिए बहुत आवश्यक हैं। हम एक एक करके इनके अर्थ को जानें और समझें कि ये किस तरह से हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं और इनके करने से क्या हमको प्राप्त होता है, या नहीं करते तो किस तरह के डिसऑर्डर्स हमारे लिए हो जाते हैं, ये जानना बहुत आवश्यक है। तो शिक्षार्थियों, मैं आपसे मैं बात करना चाहूँगा। सबसे पहले धोती के विषय में, धोती का अर्थ क्या है? कौशल कुमार जी, धोती के विषय में हम क्या बताना चाहेंगे?
धौती धौती शब्द से ही स्पष्ट है शुद्धिकरण। संस्कृत में धौती को शुद्धिकरण कहते हैं। तो धौती जो है वह हमारा जो स्टमक है, आमाशय है, आमाशय और इधर ऊपर मुख से लेकर के आमाशय तक के भाग को, जिसमें हमारा इसफेगस आ जाता है और आमाशय आ जाता है और साथ में गले का भाग आ जाता है, इनकी पूरी की सफाई करने की क्रिया को हम धौती कहते हैं।
जी,
तो इस तरह से धौती का मतलब ही सफाई होता है।
यानी धोती का अर्थ साफ सफाई करना, धोना।
जी।
धोती से मतलब है धोना।
जी।
घेरंड संहिता में धोती के चार प्रकार बताए हैं, जिसमें अंत्य धोती, दंत धोती, छंद धोती और मूल शोधन आते हैं।
जी। जी।
इन चारों में भी कुछ अलग अलग प्रकार हैं। अंत धोती को बातसार, बारिसार, बहेसार, बहिष्कृत इनमें डिवाइड किया गया।
जी। जी।
दंत धोती को दंतमूल, जिहमूल, कर्णरंध्र, कपालरंध्र इसमें विभाजित किया गया।
जी। जी।
छंद धोती ये दंड, बमन, बसन इसके माध्यम से इसको विभाजित किया गया और मूल शोध।
जी।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। हठ प्रदीपिका में धोती कर्म के अंतर्गत वस्त्र धोती एवं गजकर्णी का उल्लेख किया गया है। तो यहाँ पर हम इनके प्रकार की हम बात कर रहे हैं कि ये किस तरह इनमें डिफरेंस है और हम उपयोग की दृष्टि से जो आजकल व्यवहारिक रूप से उपयोग में लाते हैं योगी जन, सामान्य जन जो आजकल कराया जा रहा है, उस दृष्टि से हम बात करेंगे। सबसे पहले हम कुंजल की बात करते हैं, उसके पश्चात हम दंड धोती, वस्त्र धोती, शंख प्रक्षालन इन पर भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम कुंजल की बात करते हैं। सबसे पहले सर, हमारे जो शिक्षार्थी हैं उनके लिए ये बताना आवश्यक होगा कि कुंजल है क्या और इसकी आवश्यकता क्यों है।
कुंजल क्रिया यह आमाशय और इसफेगस इसको साफ करने की क्रिया है। होता क्या है मूलतः कि हमारा जो आमाशय है उसमें अनेक प्रकार के एसिड हमेशा निकलते रहते हैं, पाचन के लिए निकलते रहते हैं, और उन एसिड का किसी भी प्रकार से जब सदुपयोग नहीं हो पाता है या आहार हमारा आहार विहार ठीक नहीं होता है तो एसिड बिगड़ जाते हैं और वो हमारे आमाशय को क्षारीय बना देते हैं। आमाशय में अनेक प्रकार की समस्याएं पैदा करने लगते हैं। और वैसे भी आप देखें कि हम आजकल जो तला भुना हम लोग खाते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, जंक फूड खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स आदि पीते हैं, तो इससे भी हमारा जो एसिड तत्व है वह असंतुलित हो जाता है। इस असंतुलन को दूर करने के लिए कुंजल सर्वश्रेष्ठ क्रिया है। यदि हम कुंजल का नियमित अभ्यास करें, और नियमित का अभिप्राय यह नहीं है कि प्रतिदिन करें, अगर हम हफ्ते में एक दिन भी कुंजल क्रिया का अभ्यास करते हैं तो निश्चित रूप से हमारे पेट में जो एसिड आदि असंतुलन है वह दूर हो जाता है। उसको करने की विधि है, विधि ये है कि हम इसको बिल्कुल खाली पेट करते हैं।
जी।
हमेशा ये ध्यान रखें कि बिल्कुल एम्प्टी स्टमक होना चाहिए। तो
यहाँ इनको ये बताना आवश्यक होगा कि कुंजल जब हम करने जा रहे हैं तो कुंजल करने से पहले कुछ पूर्व तैयारी हमें करनी चाहिए, कुछ अनुशासन इस क्रिया को करने के लिए बताए गए हैं।
बिल्कुल बताए गए। सबसे पहला तो मैंने बताया कि खाली पेट होना चाहिए और बेहतर है कि प्रातःकाल होना चाहिए। दूसरा, जब हमें ये मालूम है कि हमें कल करना है कुंजल, तो आप जो रात का खाना है एक दिन पहले का, वह बहुत संतुलित और शाकाहारी होना चाहिए और उसमें ज़्यादा तला भुना चीज़ें आदि नहीं होनी चाहिए। तो जब हम प्रातःकाल इसको करने बैठते हैं तो सबसे पहले हम तीन चार लीटर पानी को गर्म करते हैं, जो पीने योग्य होता है, शुद्ध और साफ पानी होता है, और उसमें थोड़ा सा हमें नमक मिलाते हैं। और नमक की मात्रा का निर्धारण यह गुरु के माध्यम से होता है। जैसे किसी को अगर उच्च रक्तचाप आदि है तो उसमें हम नमक न मिला करके दूसरी चीज़ें मिलाते हैं, और किसी को अगर जैसे और कुछ दूसरी प्रॉब्लम है तो उस हिसाब से किसी को एसिडिटी है, एसिडिटी के साथ साथ किसी को अल्सर हो गया है, तो उस स्थितियों में हम उसमें चीज़ों में थोड़ा सा बदलाव करते हैं। लेकिन मूलतः यही होता है कि उसमें हम नमक मिलाते हैं और नमक मिला करके हम बैठ करके, उकड़ू बैठ करके, खड़े होकर के हमें जल नहीं पीना होता है, उकड़ू बैठ करके, और हम फटाफट उकड़ू बैठ करके उस पानी को, जो नमक मिला हुआ पानी है और हल्का गर्म पानी है, उसको हम पूरा पी जाते हैं। और इतना पी जाते हैं कि वो बाहर निकलने की प्रवृत्ति उसमें आने लगे तो आप वहाँ तक पी जाएं कि पूरा यहाँ तक पानी आ जाए। और जब पानी यहाँ तक आ जाए तो आप वाश बेसिन आदि में जा कर के खड़े हो जाएं उसके पास, और अपनी ये तीन उंगलियाँ जो होती हैं, इन तीन उंगलियों को अंदर डालें और अंदर डाल करके उसको केवल आप ऊपर नीचे ऐसे ऐसे करते रहें तो आप देखेंगे कि पानी धीरे धीरे करके पूरा बाहर निकलने लगता है और एक बहुत फ्लो से बाहर निकलता है।
और अंततः एक समय ऐसा आता है कि आपका पूरा पानी बाहर निकल जाता है और जब पूरा पानी बाहर निकल जाता है उसके बाद ये ध्यान रखें कि हमें बहुत ज़बरदस्ती और बहुत प्रयास करके पानी नहीं निकालना है। बस सहज आप इसको ऐसे दबाते जाएं, ऐसे ऊपर नीचे करते जाएं तो आपका पानी वो निकलता जाएगा। कुछ लोग बहुत प्रयास करके दबाते हैं तो उसमें रक्त आदि भी बाहर निकल आते हैं, तो वह ठीक नहीं है। तो इसलिए सहज होकर के उसको आप केवल पानी निकालते जाएं और जब आपको ये लगे कि अब पानी निकल गया है तो उसको निकालने के बाद थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए आप विश्राम कर लें, जिसको हम रिलैक्सेशन या शवासन आदि करते हैं, तो आपकी ये क्रिया पूर्ण हो जाती है। और उसके आधे घंटे बाद ही हमें कुछ खाना पीना होता है। तुरंत करने के बाद हमें खाना पीना नहीं चाहिए, आधे घंटे बाद ही हम कुछ खा पी सकते हैं।
तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्रिया है और कुंजल क्रिया करने के लिए जैसा कि बताया, उखड़ू बैठ करके शीघ्रता से तीन चार गिलास पानी गुनगुना और नमक जिसमें पड़ा हो और नमक की मात्रा किस तरह की हो, ये सावधानी रखने की बात है, ये हमें ध्यान रखने की बात है और इसको तब हम करें। खड़े होकर के ना करें, कमर से आगे झुके हुए और मुंह खोल करके सीधे हाथ की तीन उंगलियों को जीभ मूल से घर्षण करने से पानी मुंह से बाहर स्वतः ही निकलने लगता है, जैसा कि आपको बताया गया। और निश्चित रूप से वमन करने का मन भी करने लगता है। जब तीन चार गिलास पानी सुबह प्रातःकाल आप पियेंगे तो आपको महसूस भी होगा कि कुछ वमन करने का मन कर रहा है। तो कई बार जरा सी उंगली डालने पर ही पानी स्वतः ही बाहर आने लगता है। और जो सावधानी बताई गई है उसके लिए ये सावधानियाँ बहुत ज़रूरी हैं, जिनको हमें ध्यान रखना चाहिए। कुंजल क्रिया स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ बनाए रखने के लिए उपयोगी है और एसिडिटी को दूर करती है, इसमें काफ़ी लाभकारी है। दमा के रोगी इसके अभ्यास से काफ़ी आराम उनको प्राप्त होता है। श्वास की दुर्गंध, गले का बलगम आदि विकारों को भी ये दूर करता है। लेकिन ध्यान रहे कि उच्च रक्तचाप से पीड़ित जो व्यक्ति हैं, यानी हाई ब्लड प्रेशर के जो लोग हैं, वो अभ्यास बिल्कुल इस तरह का ना करें। आमाशय में अल्सर है, या आमाशय से संबंधित कोई प्रॉब्लम है या हृदय संबंधी या कोई डिसऑर्डर है, तब भी इसका अभ्यास नहीं करना चाहिए। ये सावधानी हमें अवश्य रखनी है। हम आइए दंड धोती की बात करते हैं। ग्रहण संहिता में दंड धोती के लिए हल्दी के दंड, केले अथवा बेंत के दंड का विधान किया गया है। वर्तमान में रबर की बनी हुई दंड बाजार में उपलब्ध है और यह क्रिया त्रिदोषों में साम्यता भी लाती है, जिसके माध्यम से हम करते हैं दंड धोती हम इसे कहते हैं। इसके लिए पूर्व तैयारी एवं अनुशासन की हम बात करते हैं।
कौशल कुमार जी, हम जो पूर्व तैयारी की और अनुशासन की बात कर रहे हैं, क्या कुंजल में और इसमें कोई विशेष अंतर होगा?
अंतर इस प्रकार का होगा कि इसमें एक दंड का उपयोग किया जाता है और उस दंड को अपने मुख से और इसफेगस के माध्यम से आमाशय में डाला जाता है। तो इसके लिए यह कुंजल से थोड़ा सा ज़्यादा टफ क्रिया है और इसमें योग्य मार्गदर्शन की बहुत आवश्यकता है। प्रारंभ में बिना योग्य मार्गदर्शन के करते हैं तो अनेक प्रकार के नुकसान होने के भी खतरे होते हैं और वैसे भी षटकर्म जो है बिना योग्य मार्गदर्शन के कभी भी नहीं करना चाहिए। तो जब आप इसका अभ्यास करते हैं तो इसमें हमें धीरे धीरे, जैसे जब आप अंदर डाल रहे हैं उसको दंड को, तो धीरे धीरे अंदर डालेंगे और अंदर अगर नहीं जा रहा है तो हल्का सा आप पानी अंदर डालेंगे और फिर जब धीरे धीरे डालेंगे तो अपने आप वो अंदर चला जाएगा। और उसको पकड़ करके रखना होता है दंड को। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी स्थिति में असावधान हो जाएं और उस आपकी हाथ के पकड़ से बाहर हो जाए, तो उसमें बहुत अनेक प्रकार की परेशानियां हो सकती हैं। तो इसलिए सावधानी रखें और फिर धीरे धीरे ही उसको हमें निकालना होता है। बहुत धीरे धीरे सहजता के साथ, सजगता के साथ निकालना होता है और इस तरह से उसे निकाल दिया जाता है। बाकी और अन्य सावधानियां कि जैसे खाली पेट होना चाहिए, खान पान भी हमारा बहुत संतुलित होना चाहिए, उसके एक दिन पहले का खान पान संतुलित होना चाहिए, ये सब सावधानियां और सहजता, ये सब सावधानियां वही हैं। बाकी जो है ये एक दंड को अंदर डालना होता है तो उसमें हमें और थोड़ा सा ज़्यादा सावधान रहना पड़ता है। पानी वाले में भी सावधान रहना है, लेकिन उतनी सावधानी की आवश्यकता नहीं है। उसमें तो बहुत सहजता के साथ जब आप तीन उंगली डालते हैं तो निकल जाता है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा सजग होने की आवश्यकता होती है।
जी, बहुत ही सुंदर तरीके से आपने बताया कि कितना महत्वपूर्ण है और कितनी सावधानी हमें दंड धौती में रखनी चाहिए। दंड करने के समय पर ख़ास तौर से विशेष गुरु या योग्य मार्गदर्शक यदि आपको कोई मिलता है तो करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि दंड को अंदर ले जाते वक्त सावधानी रखने की काफ़ी आवश्यकता है। कई बार जी मचलाने लगता है, कई बार ऐसा वमन करने का मन करता है, असावधानी हो जाती है, कई बार लोग घबरा जाते हैं।
हाँ बिल्कुल।
तो धीरे धीरे इसका प्रयास किया जा सकता है और इस प्रयास के साथ ही आप धीरे धीरे इसमें परिपक्व हो सकते हैं। लेकिन वाकई बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो एसिड आपके आमाशय में बन रहा होता है उसको निकालने में ये बहुत बड़ा अपना जो रोल है उसको प्ले करता है। दंड धोती के बाद हम वस्त्र धोती की बात करते हैं। जैसा कि नाम से ही हमें पता चलता है, वस्त्र का प्रयोग इसमें किया जाता है। इसके अभ्यास से कई प्रकार के रोगों का शमन होता है।
पूर्व तैयारी और अनुशासन की बात करें तो लगभग मिलते जुलते हैं, लेकिन ध्यान रहे वस्त्र धोती जो भी हम यूज़ कर रहे हैं उस वस्त्र को, वो कटा फटा ना हो, किनारे उसके ठीक हों, व्यवस्थित हों। वस्त्र धोती को खोलते हुए पानी में कुछ देर ज़रूर रखें और उसको अच्छी तरह से धो करके सुखा लें, साफ शुद्ध रखें। वस्त्र धोती संपन्न करने से पहले गुनगुना पानी आवश्यकता अनुसार नमक मिला करके रखें और गिलास और संबंधित पात्र भी अपने पास रखें। वस्त्र धोती के लिए हम आ, किस तरह सर यूज़ करेंगे आ, कौशल कुमार सर?
वस्त्र धोती में जो वस्त्र होता है वो करीब आजकल तो मार्केट में भी आता है, पाँच अंगुल चौड़ा और लगभग पंद्रह फीट लंबा होता है और बहुत पतला एक महीन कपड़ा होता है काटन का, उसका इस्तेमाल करते हैं। और वो धीरे धीरे, जैसे आपने बताया कि उसको पानी में हल्का सा भिगो करके और फिर धीरे धीरे उसका एक सिरा वो रोल्ड होता है तो उसका एक सिरा खोलें और उसको धीरे धीरे अंदर डालते जाएं। धीरे धीरे सहजता के साथ बैठ करके, उकड़ू बैठ करके उसको हमें धीरे धीरे डालना होता है और वह धीरे धीरे अंदर जाती है और अंदर जा करके फिर वो आमाशय में आ जाती है। ये ध्यान रखना है कि धीरे धीरे ही डालें, किसी भी प्रकार की ज़बरदस्ती न करें और लगभग 10 मिनट से ज़्यादा उसका उपयोग नहीं करना है, यानी कि 10 मिनट के बाद ये नहीं कि 11वें मिनट 12वें मिनट में भी उसको डालते रहें। जितना जाए उतना पहली बार में उसको ले जाएं और फिर धीरे धीरे ही उसको बाहर निकालना होता है। बाय the way, अगर किसी भी स्थिति में वो नहीं जा रहा है अंदर, तो उसमें हमें थोड़ा सा हल्का सा एक घूंट पानी पिएंगे तो वो जो शुष्क चीज़ें हो जाती हैं वो हल्का सा गीला होगा तो फिर वो अंदर और जाना शुरू कर देगा और फिर वह नीचे तक पहुंच जाता है आमाशय तक। आमाशय के बाद वह ड्यूडेनम में ना जाने पाए, इसीलिए 10 मिनट के पहले ही हमें उसको वापस भी लेना होता है, तो फिर उसको बाहर लाएं। लेकिन इसमें जो सावधानियां हैं उन सावधानियों का बहुत अच्छी तरह से ख्याल रखें, अन्यथा अनेक प्रकार के नुकसान भी झेलने पड़ सकते हैं।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि हम आ, इसके वस्त्र धोती के माध्यम से हम सावधानियां रखें कि कौन-कौन सी सावधानियां इसमें आवश्यक हैं। ख़ास तौर से जैसा कि बताया, एक तो ड्यूडेनम में नहीं जा पाए और दूसरा निकालते वक्त धोती को जो वस्त्र हमारा है उसको कहीं किसी तरह की कोई समस्या ना हो, धैर्य रखें, संयम रखें, क्योंकि ये इतना आसान नहीं होता, धीरे धीरे करके प्रैक्टिस में आता है। हम नेक्स्ट बात करते हैं दंत धौती की। दंत धौती बहुत ही महत्वपूर्ण धौती है। प्रतिदिन प्रातः और सायंकाल दांतों की मालिश और सफाई करनी चाहिए, ये हम सभी जानते हैं। जल और तेल दोनों को बारीक सेंधा नमक साथ में लें, सरसों का तेल थोड़ा सा हम उसमें मिलाएं और मिला करके दांत और अपने मसूड़ों को मालिश करें ठीक से, तो इससे बहुत सारे जो दांत संबंधित जो रोग हैं, पायरिया आदि, ये भी दूर हो जाते हैं और दांत मजबूत होते हैं, श्वेत होते हैं और पूरे दिन मुंह से भी एक सुगंध आती रहती है। तो दंत धौती सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और अक्सर लोग किसी किसी तरह का जो जिसका मन भाता है पेस्ट करते हैं। षटकर्म पर हमने ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी है और षटकर्म में अभी कुछ कर्म हमारे बाकी बचे हैं जिस पर हम आगे चर्चा करेंगे। इसमें हमारे साथ जो विशेषज्ञ रहे योगाचार्य कौशल कुमार जी, मैं कौशल कुमार जी का बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद देता हूँ उनको। आप हमारे साथ इस कार्यक्रम में रहे और बहुत ही सजग और सच्ची जानकारी आपने हमारे शिक्षार्थियों को जी दी, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैं आपका एक बार फिर पुनः धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार।
धन्यवाद, नमस्कार।